कैसे हो दोस्तों? सच बोल रहा हूँ दोस्तों, हजारों लोग दुबई में ये प्रॉब्लम के वजह से फंसते हैं। नए जितने लोग हैं, बहुत सारे लोग परेशान हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में जो सैलरी है कंपनी बताती है कुछ और यहाँ आने के बाद दोस्तों कंपनी देती है कुछ। इसलिए दोस्तों ये वीडियो पूरा देखना, एक वर्कर के नाते ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि उन तक पहुँचे और रियलिटी पता चले, क्योंकि आप घर बैठे कोई भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं निकाल सकते हो। सिर्फ नॉलेज ही है दोस्तों जो आप इसके जरिए आपको पता चल सकता है कि एक्चुअली प्रॉब्लम होता क्या है। तो बहुत सारे लोग होता क्या है कि जब हम इंडिया में रहते हैं तो हमारा एग्रीमेंट जाता है तो वो कंपनी का एग्रीमेंट होता है जिसमें हमें पंद्रह सौ सैलरी, सोलह सौ सैलरी, यानी एजेंट लोग ज़्यादा सैलरी बता देते हैं। लेकिन जब यहाँ आने के बाद कंपनी का मेन एग्रीमेंट जो होता है, जो गवर्नमेंट से मोहरे से पेपर निकलता है, जो अरबी और इंग्लिश दोनों में लिखा होता है, मेन सैलरी उसमें होता है। तो जब जो वो लोग जो एग्रीमेंट साइन किया था तो उसमें था पंद्रह सौ, लेकिन जब यहाँ पे आते हैं तो बारह सौ लगा देता है, हज़ार प्लस दो सौ लगा देता है, इस तरह का चीज़ है। तो कभी भी दोस्तों जो एग्रीमेंट जब जाता है आपको इंडिया में, तो वो कंपनी जो अरबी और इंग्लिश में तीन चार पेज का अगर है, मोहरे से निकला हुआ है तो तो सही है, नहीं तो जो कंपनी का जो मोहरे जाता है एग्रीमेंट दोस्तों, उसमें अगर सैलरी आपको ज़्यादा बढ़ाकर बोल रही है तो उस पर विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बोलना है कि जो गवर्नमेंट का एग्रीमेंट पेपर है, मोहरे का जो एग्रीमेंट पेपर, वो मुझे चाहिए, क्योंकि उसमें जो सैलरी अगर लिखा रहेगा तो वो हिसाब से आप गवर्नमेंट के पास कंप्लेन भी कर सकते हो अगर कंपनी आपको उतनी सैलरी नहीं दे रही है तो। तो इस बात का लाजिम ख्याल रखें कि जो गवर्नमेंट से पेपर निकल के जाएगा, जो अरबी इंग्लिश में दो तीन जगह पे हम लोग फिंगर लगाते हैं, साइन करते हैं, तीन चार पेज का होता है दोस्तों, तो उसमें आपको जो सैलरी लिखी रहेगी वही मिलेगी। लेकिन जो कंपनी एग्रीमेंट भेजती है उसमें क्या करता है, उसका कोई मान्य नहीं है। वो अगर एग्रीमेंट लेकर जाओगे भी मिनिस्ट्री में तो वो लोग उतना ये नहीं करेगा, छान विचार नहीं करेगा, वो लोग बोलेगा कि नहीं ये तो हमारा एग्रीमेंट नहीं है। इस बात का लाजिम ख्याल रखें। हजारों लोग दुबई में इस तरह से दोस्तों खून का आंसू रो रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे उनको सैलरी बताई गई थी पंद्रह सौ, यहाँ आने के बाद बारह सौ, हज़ार, आठ सौ इस तरह से देती है कंपनी। तो ये रियलिटी है दोस्तों, मैं सोचा आप लोगों के साथ एक्सप्लेन करूँ। कुछ सवाल है, कुछ आपको पूछना है, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। मिलता हूँ नई जानकारी के लेकर, जब तक जय हिंद।